दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं Anurag Chaudhari. दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे Western Political Thought यानी पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन का महत्वपूर्ण टॉपिक जॉन लॉक के मानव स्वभाव तथा प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचार। दोस्तों जॉन लॉक हॉब्स की तरह एक समझौतावादी विचारक है जो मानता है कि राज्य और सरकार की उत्पत्ति सामाजिक समझौता के द्वारा हुई है, लेकिन लॉक की मूल मान्यताएं हॉब्स के बिल्कुल विपरीत हैं। आज की वीडियो में आप उसके प्रमुख कृतियों तथा मानव स्वभाव और प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचारों के संबंध में जानेंगे। दोस्तों ये वीडियो स्नातक और परास्नातक स्तर के विद्यार्थियों के साथ सिविल सेवा मुख्य परीक्षा और यूजीसी नेट आदि के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो जॉन लॉक के मानव स्वभाव तथा प्राकृतिक अवस्था संबंधी विचार यानी John Locke views on human nature and state of nature. दोस्तों जॉन लॉक सत्रहवीं शताब्दी का प्रसिद्ध अंग्रेज विचारक है। जॉन लॉक सत्रहवीं शताब्दी का प्रसिद्ध अंग्रेज विचारक है और उसे उदारवाद की आत्मा कहा जाता है। जॉन लॉक को उदारवाद की आत्मा भी कहा जाता है। उदारवाद का मूल तत्व क्या है? तो उदारवाद का मूल तत्व स्वतंत्रता या लिबर्टी है और लॉक ने अपने दर्शन में स्वतंत्रता को शासन का सर्वोच्च लक्ष्य प्रदान किया। लॉक शासन को व्यक्ति के स्वतंत्रता की प्राप्ति का साधन मानता है और ये कहता है कि शासन की शक्ति की मर्यादा होनी चाहिए ताकि वह मानवीय स्वतंत्रता के विरुद्ध ना हो। यानी जॉन लॉक उदारवाद को प्रतिष्ठित करने वाला एक महत्वपूर्ण अंग्रेज विचारक है जिसे उदारवाद की आत्मा भी कहा जाता है। आप जानते हैं कि उदारवाद या लिबरलिज्म का मूल तत्व लिबर्टी या स्वतंत्रता है और लॉक के दर्शन में स्वतंत्रता जो है वो सर्वत्र व्याप्त है और वो स्वतंत्रता को शासन का सर्वोच्च लक्ष्य भी मानता है। इसके अलावा आधुनिक युग में अधिकारों की संकल्पना प्रस्तुत करने वाला लॉक प्रथम विचारक है। सबसे महत्वपूर्ण बात तो स्वतंत्रता, इसके साथ साथ वो अधिकारों की जो संकल्पना है यानी कंसेप्ट ऑफ राइट्स, तो अधिकारों की संकल्पना प्रस्तुत करने वाला प्रथम विचारक है आधुनिक युग का और वह मानता है कि व्यक्ति के अधिकार प्राकृतिक और जन्मजात होते हैं। इसके साथ ही उसने धार्मिक सहिष्णुता का प्रतिपादन किया और व्यक्तियों को कुशासन के विरुद्ध, राज्य और सरकार के विरुद्ध विद्रोह का स्पष्ट अधिकार प्रदान करता है। तो कुल मिलाकर जॉन लॉक को इसीलिए उदारवाद की आत्मा कहा जाता है क्योंकि उसने सबसे महत्वपूर्ण चीज मानव स्वतंत्रता पर बल दिया, मा-, आधुनिक युग में मानव के अधिकारों की बात किया। इसके अलावा उसने धार्मिक सहिष्णुता का प्रतिपादन किया और व्यक्तियों को कुशासन के विरुद्ध विद्रोह का स्पष्ट अधिकार भी प्रदान किया है।
दोस्तों, जॉन लॉक का जन्म 1632 में समरसेट के रिंगटन नामक स्थान पर हुआ था और उसकी मृत्यु 1704 ईस्वी में हुई थी। जॉन लॉक की प्रमुख कृतियां इस प्रकार हैं दोस्तों, जिनका राजनीतिक दर्शन में महत्वपूर्ण स्थान है। पहला है लेटर ऑन टॉलरेशन, जो कि सोलह सौ नवासी में प्रकाशित हुई। टू ट्रिटीज ऑन गवर्नमेंट 1690 में, एस्से कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग 1690 में, सेकेंड लेटर ऑन टॉलरेशन 1690 में प्रकाशित हुई और एक महत्वपूर्ण कृति है the fundamental of constitution of Caroline 1692 की कृति है। दोस्तों, लॉक की सभी कृतियां 50 वर्ष की अवस्था के बाद ही प्रदान हुई। उसके विचारों में हाब्स की तरह तारतम्यता नहीं है, लेकिन राजनीतिक चिंतन के इतिहास में उसकी कृतियों का महत्वपूर्ण स्थान है। दोस्तों दोस्तों लॉक की राजनीतिक विचारधारा में उसके सामाजिक समझौता सिद्धांत यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। सबसे पहले हम उसके मानव स्वभाव यानी ह्यूमन नेचर और प्राकृतिक अवस्था के संबंध में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं लॉक का मानव स्वभाव संबंधी विचार। दोस्तों, अन्य दर्शन पद्धतियों की तरह लॉक का दर्शन भी उसके मानव स्वभाव संबंधी दृष्टिकोण पर आधारित है। लॉक का दर्शन भी उसके मानव स्वभाव संबंधी दृष्टिकोण पर आधारित है। लॉक मानव स्वभाव का वर्णन आशावादी रूप में करता है। उसके अनुसार मानव आशावादी होता है और वो मानता है कि मनुष्य के स्वभाव में अच्छाई है और वह एक दूसरे से सहयोग करता है, इसलिए उसमें सहयोग, प्रेम, दया और सहिष्णुता की भावना पाई जाती है। तो लॉक का जो मानव स्वभाव संबंधी विचार है वो मानव को एक आशावादी रूप में प्रस्तुत करता है और कहता है कि मनुष्य के स्वभाव में अच्छाई पाई जाती है, उसका प्रवृत्ति जो होता है वह सहयोगात्मक होता है और उसमें प्रेम, दया और सहिष्णुता की भावना पाई जाती है। जबकि हमने पहले देखा है हाब्स का मानव स्वभाव संबंधी चित्रण, तो हाब्स के मानव स्वभाव संबंधी चित्रण लॉक के चित्रण से पूरी तरह विपरीत है। यानी लॉक का जो मानव स्वभाव संबंधी चित्रण है वो हाब्स के मानव स्वभाव संबंधी विचारों से बिल्कुल अलग है और उसमें जमीन आसमान का अंतर है। लॉक ने देश निष्कासन और कष्टमय जीवन बिताया था, फिर भी उसका हृदय जो है वो मनुष्य की स्वाभाविक अच्छाई, सहयोग आदि गुणों से प्रभावित रहा। तो लॉक का जो दर्शन है वो मनुष्य को शांति शांतिपूर्ण मानता है और वो कहता है कि इसमें प्रेम, दया, सहयोग की भावना पाई जाती है। इसके विपरीत हाब्स व्यक्ति को क्रूर, स्वार्थी और पाशविक प्रवृत्तियों वाला बताता था। तो एक प्रकार से देखा जाए तो लॉक का दर्शन हाब्स के दर्शन के या लॉक का मानव स्वभाव संबंधी चिंतन हाब्स के मानव स्वभाव संबंधी चिंतन के पूरी तरह से विपरीत है।
लाक की जो प्राकृतिक अवस्था थी वो कैसी थी? तो लाक की प्राकृतिक अवस्था दोस्तों शांति की अवस्था थी, संघर्ष की नहीं। जबकि हाब्स ने मनुष्य को स्वार्थी, पाश्विक और पतित माना है, लाक ने उसे सहयोगी और सामाजिक मानते हुए उसके मानवीय गुणों पर बल दिया है। तो लाक की प्राकृतिक अवस्था शांति की अवस्था थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके मनुष्य प्रेम, दया, सहयोग और सम्मान पर काम करते थे। जबकि जो हाब्स की प्राकृतिक अवस्था थी वो एकाकी, निर्भर और एकाकी, डरा हुआ पाश्विक प्रवृत्ति का व्यक्ति था। तो उसकी प्राकृतिक अवस्था बहुत कष्टमय थी और वहाँ पर व्यक्ति एक दूसरे के खून के प्यासे होते थे और उनमें सहयोग जैसी प्रवृत्तियाँ नहीं थी। लेकिन हाब्स के विपरीत लाक ने व्यक्ति को विचारशील और बुद्धिमान स्वीकार किया है। ऐसा इस कारण है, लाक की प्राकृतिक अवस्था शांतिपूर्ण अवस्था इसलिए है क्योंकि लाक ने व्यक्ति को विचारशील और विवेकवान स्वीकार किया है और माना कि व्यक्ति अपने विवेक से नैतिक व्यवस्था की सत्ता और उसके अनुसार कार्य करता है, इसीलिए वह दूसरे की स्वतंत्रता और अधिकारों का सम्मान करता है, जिससे समाज में व्यवस्था बनी रहती है। मानव प्रकृति की धारणा में दोस्तों हाब्स का मनुष्य कोरा पशु है। मानव स्वभाव या मानव प्रकृति की धारणा में जब ने, हमने हाब्स का दर्शन पढ़ा था तो उसमें देखा था कि मनुष्य कोरा पशु है, जबकि लाक का मनुष्य एक नैतिक व्यवस्था को स्वीकार करने वाला और उसके अनुसार आचरण करने वाला प्राणी है। हाब्स का मनुष्य एकाकी, पशुवत और स्वार्थी है, वहीं लाक के अनुसार मनुष्य स्वभाव से ही एक सामाजिक प्राणी है जो परस्पर सहयोग, प्रेम, दया भाव और दूसरों के साथ संबंध रखते हुए अपना जीवन व्यतीत करता है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात, कभी-कभी ये प्रश्न पूछा जाता है कि प्राकृतिक अवस्था के संबंध में हाब्स और लाक के विचारों की तुलना कीजिए। तो बहुत महत्वपूर्ण है, मानव की प्रकृति के आधार पर हाब्स और लाक ने प्राकृतिक अवस्था का वर्णन किया है और उसी मानव की प्रवृत्तियों के आधार पर उन्होंने प्राकृतिक अवस्था का चित्रण भी किया है। हाब्स का, हाब्स का मनुष्य कोरा पशु है, जबकि लाक का मनुष्य नैतिक व्यवस्था को स्वीकार करता है। और हाब्स का मनुष्य एकाकी, पशुवत और स्वार्थी है, वो केवल अपने हित के लिए कार्य करता है, जबकि लाक का मनुष्य स्वभाव से सहयोग, प्रेम और दया भावना से रहता है, इसीलिए उसमें सामाजिकता की प्रवृत्ति पाई जाती है। हाब्स की तरह दोस्तों लॉक ने प्राकृतिक अवस्था का भी चित्रण किया है। जिस प्रकार से हाब्स ने अपने समझौता सिद्धांत में प्राकृतिक अवस्था का चित्रण किया है, उसी प्रकार लॉक ने भी प्राकृतिक अवस्था का चित्रण किया है। हाब्स ने प्राकृतिक अवस्था के चित्रण में सबके साथ सबके युद्ध विरुद्ध युद्ध की स्थिति, यानी प्रत्येक का प्रत्येक के विरुद्ध युद्ध की अवस्था वर्णित किया है था। लेकिन लॉक का मानना था कि प्राकृतिक अवस्था संघर्ष की अवस्था न होकर शांति, सद्भावना और पारस्परिक सहयोग और स्वतंत्रता की अवस्था है।
तो कुल मिलाकर मानव स्वभाव के आधार पर जो प्राकृतिक अवस्था का वर्णन हॉब्स और लॉक ने किया है, उसमें लॉक के विचार हॉब्स से पूरी तरह विपरीत हैं। हॉब्स की जो प्राकृतिक अवस्था थी उसमें प्रत्येक का प्रत्येक के विरुद्ध युद्ध की स्थिति थी, जबकि लॉक की प्राकृतिक अवस्था शांति, सद्भावना और सहयोग की स्थिति थी। लॉक के अनुसार दोस्तों प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक विधि और प्राकृतिक अधिकार दोनों विद्यमान थे। लॉक जब अपने प्राकृतिक अवस्था की बात करता है तो वो कहता है कि इस अवस्था में व्यक्तियों में व्यक्तियों के प्राकृतिक विधि और प्राकृतिक अधिकार दोनों विद्यमान थे और प्राकृतिक विधि या प्राकृतिक नियम को वो ऐसे सार्वभौमिक नियम मानता है जो सुनिश्चित होते हैं और व्यक्ति के अधिकारों और स्वतंत्रता की गारंटी देते हैं। प्राकृतिक अवस्था में लॉक के अनुसार ये नियम था कि तुम दूसरों के साथ वही बर्ताव करो जिसकी तुम दूसरों से अपने प्रति आशा करता हो आशा करते हो। तो ऐसे में होता क्या था कि कोई व्यक्ति दूसरे के अधिकारों का हनन नहीं करता था, उसके स्वतंत्रता का हनन नहीं करता था, इसलिए समाज में व्यवस्था विद्यमान रहती थी और ऐसे में सामाजिक व्यवस्था विद्यमान थी और लोग शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत करते थे। लॉक के अनुसार प्राकृतिक नियम क्या हैं, तो वो प्राकृतिक नियमों को विवेक पर आधारित नियम मानता है। प्राकृतिक नियम विवेक पर आधारित थे और प्राकृतिक अवस्था में प्रत्येक व्यक्ति को प्राप्त जो प्राकृतिक अधिकार थे इन्हीं प्राकृतिक नियमों पर आधारित थे। प्रत्येक व्यक्ति अन्य व्यक्तियों के अधिकारों का ध्यान रखता था और उसका सम्मान करता था, इसीलिए समाज में व्यवस्था विद्यमान थी। तो कुल मिलाकर जो प्राकृतिक नियम है वो कहता है कि ये विवेक पर या रेशनल लॉज थे, विवेक पर आधारित व्यक्ति के व्यक्ति एक बुद्धिमान प्राणी था और उसके विवेक पर आधारित नियमों को वो प्राकृतिक नियम कहता है। और जो व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकार थे उनका संरक्षण इन्हीं प्राकृतिक नियमों के आधार पर होता था, इसीलिए प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों के अधिकारों का ध्यान रखता था और उनका सम्मान करता था ताकि सभी व्यक्तियों के अधिकार सुरक्षित रहें। इसके अलावा दोस्तों प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों को तीन अधिकार प्राप्त थे। लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों के तीन अधिकार प्राप्त थे और ये अधिकार आपको बहुत अच्छे तरह से याद रखने होंगे, लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी। प्राकृतिक अवस्था में लॉक व्यक्तियों के तीन अधिकारों की बात करता है, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार। बहुत ही महत्वपूर्ण है life, liberty and property. Locke के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में तीन अधिकार विद्यमान थे।
इस दृष्टि से देखा जाए तो लॉक वह प्रथम विचारक है जिसने आधुनिक युग में अधिकारों की संकल्पना प्रस्तुत की और उसके अनुसार व्यक्ति को प्राप्त प्राकृतिक अधिकार प्राकृतिक या जन्मजात होते हैं और ये व्यक्ति से अलग नहीं किए जा सकते हैं। जिस प्रकार से व्यक्ति के चमड़े को उसके शरीर से नहीं अलग किया जा सकता है, उसी प्रकार से ये प्राकृतिक अधिकार हैं और इन्हें व्यक्ति से अलग नहीं किया जा सकता। और लॉक का ये भी मानना था दोस्तों कि इन प्राकृतिक अधिकारों की प्राप्ति राज्य या समाज से नहीं हुई है, बल्कि प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा के लिए ही राज्य और सरकार की स्थापना की जाती है। तो प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों के पास अधिकार थे, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार लॉक के अनुसार, और इन्हें व्यक्ति से किसी प्रकार अलग नहीं किया जा सकता था क्योंकि ये व्यक्तियों के जन्मजात अधिकार होते थे। और जो आधुनिक युग की धारणा है कि जो अधिकार हैं वो राज्य या समाज से मिलते हैं, तो ऐसा नहीं था लॉक के अनुसार। लॉक कहता है कि अधिकारों की रक्षा के लिए ही राज्य और सरकार की स्थापना की जाती है। इन अधिकारों में दोस्तों लॉक के संपत्ति का जो अधिकार है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि सभी व्यक्तियों को जब सभी अधिकार प्राप्त थे और सभी व्यक्ति समान थे तो व्यक्ति के निजी संपत्ति को कैसे अलग किया जा सकता था। इसके लिए लॉक ये तर्क देता था कि श्रम का मूल सिद्धांत जो है, इससे उसने स्पष्ट किया कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी इच्छा और कार्य करने के लिए स्वतंत्र है और व्यक्ति के शरीर पर उसका स्वयं का नियंत्रण होता है। इसीलिए मनुष्य के संपत्ति के अधिकार को उसने वैधता प्रदान की और वो कहा कि मनुष्य ईश्वर द्वारा प्रदत्त जिस वस्तु के साथ अपना श्रम मिला देता है वह वस्तु उसकी स्वयं की हो जाती है। तो सबसे महत्वपूर्ण है जीवन और स्वतंत्रता तो ठीक है, लेकिन संपत्ति के अधिकार को कैसे अलग किया जा सकता था, इसके तर्क में लॉक ने श्रम सिद्धांत दिया और कहता है कि ईश्वर या प्रकृति द्वारा सभी वस्तुएं सबको दी गई हैं, लेकिन व्यक्ति ने जिस वस्तु में अपना श्रम मिला दिया वो वस्तु उसकी अपनी हो जाती है। इस प्रकार दोस्तों लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति प्राकृतिक नियमों या विधियों के अनुसार चलते हैं और अपने प्राकृतिक अधिकारों का स्वतंत्रतापूर्वक उपभोग करते हैं। इस कारण इस अवस्था में शांति की व्यवस्था बनी हुई है। लेकिन समस्या कहाँ आती है, जब प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों के पास प्राकृतिक अधिकार भी थे और उनका जीवन शांतिपूर्ण भी था, तो फिर राज्य या सरकार की स्थापना या समझौते का विचार क्यों आया, इसके बारे में हम आगे वीडियो में देखेंगे, जो कि लॉक का सामाजिक समझौता है। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।